वक्त देख रहे हैं संसत भावन से जहाँ पर इस वक्त प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी वहाँ पर पहुंच चुके हैं और इसके बाद प्रधान मंत्री मीडिया को संबोधित भी करेंगे झाल करेंगे युष देख रहे हैं कि आल कИ दोटी करेंगे टनी कानाम मंत्री जहाँ बाती यूमत्य तक रहे ख़ता है जहाँ पर ऑननागी कर दोट्वशबान मंत्री आटैंटिशनिा कि नमस्कार साथियों कि संसर्थ का यह सत्र अत्यनत महत्मपुन है कि देश कि आजहादी के अमरित महुत्सव मना रहा है हिंदुस्तान में चारों दिशाओं में से इस आजहादी के अमरित महुत्सव के निमित रचनात्मक सकारात्मक जन हित के लिए राष्ट्र हित के लिए कि सामान्य नागरिक अनेक कारिकम कर रहे हैं कि कदम उठा रहे हैं और आजहादी के दिवानों ने जो सपने देखे थे उन सपनों को पूरा करने के लिए कि सामान्य नागरिक भी इस देश का अपना कोई कोई दाईत्व निभाने का प्रयास कर रहा है यह खबरें यह अपने आप में भारत के उजवल भविश्य के लिए शुप्र संकेत है कल हमने देखा है पिछले दिनों सम्विधान दिवस भी नए संकल्प के साथ सम्विधान के स्पिरिट को चरितार्थ करने के लिए हर किछी के दाईत्व के समन्द में पूरे देश्ट ने एक संकल्प किया है इन सब के परिपेख्ष में हम चाहेंगे देश भी चाहेगा देश का हर सामन्य नागरिक चाहेगा कि भारत का संसद का यह सत्र और आगे वाने आज वाले भी सत्र आज़ादी के दिवानों की जो भावनाएं थी जो स्पिरिट था आज़ादी के अमरुत महुत्सम का जो स्पिरिट है उस्पिरिट के अनुकूल संसद भी देश हित में चर्चाएं करें देश की प्रगति के लिए रास्ते खोजें देश की प्रगति के लिए नए उपाएं खोजें और इसके लिए यह सत्रह बहुत ही विचारों की सम्रुद्धि वाला दूरगामी प्रभाव पैदा करने वाले सकारात्मग निर्णव वाला बने मैं आशा करता हूं कि भविष्य मैं संसथ को कैसा चलाया कितना अच्छा कंट्रिबिशन किया उस तराजू पे तोला जाए नकी किसने कितना जोड लगा करके संसाथ के सत्र को रोक दिया यह मांदन नहीं हो सकता है मांदन यह होगा कि संसथ में कितने घंटे काम हुआ कितना सकारत्मग काम हुआ हम चाहते हैं कि सरकार हर विशय पर चर्चा करने के लिए त्यार है कि खुली चर्चा करने के लिए त्यार है कि सरकार हर सवाल का जवाब देने के लिए त्यार है और आज़ादिक अम्रुत भावत्सव में हम यह भी चाहेंगे कि संसद मैं सवाल भी हो संसाद मैं शांती भी हो हम चाहते हैं संसद मैं है सरकार के खिलाब है सरकार की नीचियों के खिलाब है जितनी आवाद प्रकर होनी चाहिए हो लेकिन सौंसत की गरीमा स्पीकर की गरीमा चैर की गरीमा इस सब के विशह में हम वो आचरन करें जो आने वाले दिनों में देश की युआ पीडियू को काम आए पिछले सत्र के बाद कोरोना की विकर परिश्थिती में भी देश्ट ने सौ करोर से अधीक दोजीच कोरोना वैक्षिन और अब हम देड़ सो करोर की तरफ तेजी से आगे बढ़ रहे हैं कि नए वेरियन की खबरें भी कि हमें और सतर करती हैं और सज़क करती हैं कि मैं साउसत के सभी साथ्यों को भी कि सतरक रहने ब्रार्शना करता हूं आप सभी साथ्यों को भी सतरक रहने के लिए ब्रारशना करता हूं क्योंकि अप सब का googlesत्ति अधिक प्रात्पिकता है देश के असी करोर से अधिक नागरीकों को इस कोरोना काल के संकट के में और अधिक तकलीफ नहों इसलिए प्रधान मंत्री गरीब कर लेंड योजना से अनाच मुक्त में देनी की योजना चल रही है अब इसे मार्च दो हजार बाइस तक कि समय कि आगे कर दिया गया है कि करिब 2,60,000 करोड रुपी की लागत से अच्छी करोड से अधिक देश वासियों को कि गरीब के घर का चूला जलता रहे इसकी चिंता की गई है कि मैं आशा करता हूं कि सत्र में देश वित के निर्णे हम तेजी से करें मिल जूल करके करें सामान मानवी की आशा अपेक्षाओं को पूर्ण करने वाले करें ऐसी मेरी अपेक्षा है बहुत बहुत धन्यवाद तो संसत के शीत कालीन सत्र से ठीक पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने मीडिया को संबोधित करते हुए काफी महतुपूर्ण बाते हैं प्रधान मंत्री ने कही हैं